अभी मैं व्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। रात के अभी 8 बजे है और क्योंकि मेरे पास फ़ोन नहीं था। हे गाइस व्हाट्सअप, केम छो, कैसे हो? I hope आप सब अपने घर पे ठीक ठाक हो गए और मैं भी बढ़िया मज़े में हूँ। तो अभी 8 बजे है और मैं फ़िलहाल अभी मेरे खाने का टाइम हो गया, भूख लगी है तो खा लेते हैं। और खाने में आज मज़ेदार बनाया है, रस पूरी है, दिखाता हूँ मैं आपको। और ये मेरा छोटा भाई है, कल ही आया अपनी हॉस्टल से। बहुत ज़्यादा खाना खा लिया आज, इतना अच्छा बना था। तो हम अभी नाइट को निकलेंगे नाइट आउट करने के लिए बाइक लेके। I think यहाँ से हम 10 बजे निकल जाएंगे। और मेरे साथ यहाँ के फ्रेंड्स है भरूच के, तो उन्हीं के साथ मैं जाने वाला हूँ। अभी तो मतलब कोरोना केसेस भी कम होने लगे हैं और गवर्नमेंट ने मतलब पूरी तरह से नहीं लेकिन लॉकडाउन खोल दिया है, तो अभी जा सकते हैं यहाँ पे नज़दीक में जहाँ जाना हो वहाँ। फ्रेंड्स का कॉल का वेट करते हैं और उनका कॉल आए तब फ्रेश होके हम निकलेंगे। तो अभी मैं रेडी, अभी हम निकल रहे हैं नाइट राइड के लिए अपनी अपनी बाइक लेके। तो फ्रेंड्स का कॉल आ गया और अभी मैं निकलता हूँ। मिलते हैं कल शाम को, बाय बाय। <laughs> तो ये मेरी बाइक, ये मेरा फ्रेंड, एक वो रहा, ये एक दूसरा आ रहा है। बड़ी कैसा है? दूसरा फाइटर किधर है? अभी हमारी गाड़ी में पेट्रोल डलवाना था, वो हमने कंप्लीट कर दी। हमारे सब फ्रेंड लोग भी आ चुके हैं, तो अभी हम यहाँ से निकलेंगे। अभी सब अच्छा है, लॉकडाउन खुल चुका है, अभी आप देख सकते हो लोग भी अच्छी तरह से घूम रहे हैं, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी रात को जाने के लिए। तो हम लोग अभी घर से निकल चुके हैं, देखते हैं कहाँ तक जाते हैं। कैसा भाई,
मचाएंगे मचाएंगे मचाएंगे।
मचाएंगे ना? ओके ठीक है, तो ऐसे ही हम देखते रहिए ब्लॉग। तो अभी हम लोग टोल प्लाजा क्रॉस करके बड़ौदा की तरफ जा रहे हैं और ये नील, ये वत्सल बापू, वत्सल तीड़ी <laughs> बड़ी प्यार से लोग बड़ी बुलाते हैं। और
सुषमा ने चुष्मा,
कौन नाम? हिरेन, हिरेन भाई। और ये दर्पण बापू। तो अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे बड़ौदा। बड़ौदा जाके हम सोचते हैं कि आगे कहाँ जाना है फिर। तो यहाँ पे बहुत बड़ी लंबी ट्रैफिक लगी है भरूच और बड़ौदा के हाईवे पे। अच्छा है हम लोग जल्दी से निकल आए। अभी 12:40 हुई है और हम लोग भरूच से बड़ौदा आ गए हैं। अब जाना है हमें हालोल साइड। ये नाइट आउट की मज़ा ही कुछ और है, बहुत ही मज़ा आता है। और अभी हम कुछ हमारे फ्रेंड्स पीछे है तो उनका वेट कर रहे हैं। ये बाइक राइड की मज़ा ही कुछ और है। और आप लोग कभी ऐसे निकलते हो तो ख़ास ध्यान रखना अपनी सेफ्टी का पर्सनली। ऐसे ही घूमते रहो, मज़ा आता है। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा शौक है ऐसे घूमने का।
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can control that old time rock and roll. No rule of gravity. And hey, can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you?
Okay so guys, हम अभी पहुंच चुके हैं पावागढ़। पावागढ़। <laughs> क्या हुआ? <laughs> तो अभी हम लोग यहाँ पे चाय पियेंगे। चलो, कितनी चाय मंगाई? 8।
बिस्किट के चाह बचो बिस्किट अभी बिस्किट। हाँ भाई एक बिस्किट खवड़ाई दे, खवड़ाई दे,
खारी मोने को जीव होई दे आपको।
આજે ખાઈ દે આપકો ખાઈ
અલા પોરિયાઓ ભરૂચ ના છો? ભરૂચ ના છો?
ભરૂચ ભરૂચ.
કઈ પા ભરૂચ? બંબા બાજુ?
બંબા સોનેરી મેલ.
ખાના બાજુ. હા હા. કોકિલા માસી છે ને મારે? હા કોકિલા માસી. મારી માસ છે કોકિલા માસી. હું કોકિલા માસી દીકરી.
ओ गई गई लाइट गई, अरे यार क्या हो गया, आ गई चलो। तो अभी बजे है रात के 3 और हम लोग हमारे फ्रेंड्स के साथ, मेरे फ्रेंड्स के साथ पावागढ़ रात के 3 बजे है और अभी हम लोग पहुंच गए हैं पावागढ़। तो अभी हम जाएंगे सीधा ऊपर, फिर सुबह में 5 बजे माता जी के दर्शन करेंगे। तो अभी क्या हुआ, ऐसे ही प्लान हो गया, ये हमारा कोई प्लान नहीं था, ये अनएक्सपेक्टेड प्लान है हमारा। ऐसे ही मैं सुबह में फ्रेंड को मिलने गया था, तो ऐसे ही बैठे बैठे में ये प्लान हो गया कि चलो रात को हम 10 बजे निकलेंगे पावागढ़ जाने के लिए। तो मास्क निकाल देना पड़ेगा क्योंकि अभी कोई पब्लिक नहीं है ज़्यादा, रात के 3 बजे अभी कौन होगा। और मास्क जब पहन रहता हूँ तो श्वास चढ़ने लगती है, इसलिए। तो यहाँ पे अंकल की दुकान खुली है। बहुत लॉन्ग टाइम के बाद आया हूँ मैं यहाँ पे, काफ़ी टाइम हो गया। बीच हाँ मैंने पहला वाला व्लॉग डाला था जो मैंने पैदल चल के हम लोग कवाड़ से, मेरे गांव से पावागढ़ तक आए थे। और आज मैं भरूच से आया हूँ, भरूच के मेरे फ्रेंड्स है उनके साथ। तो अभी हम लोग, आप देख सकते हो मेरे फ्रेंड्स आगे जा रहे हैं तो मैं अकेला पीछे चल रहा हूँ। अभी हम ऊपर चढ़ जाएंगे, फिर सुबह का मैं आप लोगों को सीन दिखाऊंगा, बहुत ही ऑसम। और
દાહોદ ગોધરાની ટીમની રમે
दिखा था नहीं तुम्हें। <laughs> हाँ कड़क गरबा खेल रहे ले। <laughs> वत्सल भाई गरबा खेलो, गरबा जल्दी से।
क्या सीन दिख रहा है ना, अभी सुबह होने वाली है, 4 बज गए और साथ में मतलब ठंडी ठंडी हवा और ऐसा लग रहा है यहीं पे हम लोग सो जाए, बट सो नहीं सकते, अभी दर्शन करना बाकी है, तो देखते हैं आगे। और ये सीन पावागढ़ के टॉप का है, तो मतलब जन्नत। वीडियो उतार ले तो बहुत ही मज़ा आया बाइक राइड करके नाइट में। एक छोटी सी ट्रिप थी हमारी और हम लोग ऐसे ही निकले थे, कोई प्लान नहीं था हमारा कि यहाँ पे जाएंगे, लेकिन हम लोग बड़ौदा पहुँचे और बड़ौदा से डायरेक्ट हम लोग पावागढ़। तो नाइट में हम लोग 2 बजे पावागढ़ पहुँच चुके थे। फिर सुबह होते हुए हम लोग ऊपर चढ़ गए थे, लेकिन मेरी मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो चुकी थी, तो मैं जो सुबह का मतलब सीन होता है वो मैं शूट नहीं कर पाया। रात को मतलब कोई ऐसे शॉप भी नहीं वहाँ पे खुली थी, तो मैं चार्जिंग भी नहीं कर पाया। फिर हम लोग 8 बजे पावागढ़ से निकले और ऐसे घूमते घूमते हम लोग 2 बजे हम घर पे आए थे। इतना ज़्यादा थक चुके थे। मेरा फ्रेंड गाड़ी मेरी चला रहा था स्कूटी, और मैं पीछे से ऐसे कर रहा था। <laughs> मतलब पूरी रात हम सोए नहीं थे, पूरी रात जागे थे, तो इसी वजह से नींद भी इतनी आ रही थी। 2 बजे घर आके मैं डायरेक्ट सो गया और रात को मैं 8 या 9 बजे जागा। मेरी बहन ने मुझे जगाया कि चल खाना उठ जा, तब मैं जागा, तब मुझे पता चला कि अभी 8 बज रहा है और फिर खा के फिर सो गया। मैं ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नहीं पसंद आया तो आप लोग डिसलाइक कर सकते हो, कोई बात नहीं। और अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर देना। मिलते हैं सी you soon. और जो भी ये चैनल पे अभी नया आया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए। और I hope आप सब अपने घर पे ठीक ठाक हो गए। अभी तो कोरोना के केसेस भी थोड़े कम हो गए हैं तो अच्छा है, और थोड़ा थोड़ा करके सब खुल रहा है। I wish कि सब पहले जैसा हो जाए और सब अपने काम में व्यस्त हो, खुश हो, और ऐसी ही दुआ करूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you soon guys, bye bye.